हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? वर्ल्ड ज्योग्राफी का ये जो सीरीज चल रहा है उसका आज हम डिस्कस करेंगे चैप्टर एट, जो कि है atmospheric circulation and weather system. तो इसका आज हम पार्ट सेवन डिस्कस करेंगे। तो ऑलरेडी इसके छह पार्ट हम लोगों ने डिस्कस कर लिए हैं। Very very important starting for जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है इसके बारे में हम लोगों ने स्टार्ट किया था। जो प्रेशर बेल्ट है इस सिस्टम के बारे में डिटेल में डिस्कस किया था। यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो अगर आप लोग ये सीरीज फॉलो कर रहे हैं तो आपको पता होगा कि वर्ल्ड ज्योग्राफी का ये जो सीरीज है इसमें ऑलरेडी सेवन चैप्टर्स हम लोगों ने कवर कर लिए हैं, starting from the universe, the earth, interior of the earth, distribution of ocean and continents, landform and their evolution, atmospheric composition, solar radiation, heat balance and temperature. तो इसका जो है आठवां चैप्टर जो है इसका आज हम जो है पार्ट सेवन डिस्कस करेंगे। तो ये वर्ल्ड ज्योग्राफी जो है इसमें Physical Geography, Human Geography और सोशल ज्योग्राफी सभी को इंक्लूड किए गए हैं यहाँ पे। तो इस सीरीज को इस तरीके से प्रिपेयर किया गया है ताकि ये आपके प्रीलिम्स हो या फिर मेंस हो, दोनों में ही हेल्प करेगी। कुछ भी आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स दे रहे हो, चाहे वो यूपीएससी हो, स्टेट पीएससी हो या फिर किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए आप इस सीरीज से तैयारी कर सकते हैं। तो अभी तक वर्ल्ड ज्योग्राफी के जितने भी वीडियोस हम लोगों ने डिस्कस किए हैं, सारे के सारे वीडियोस को प्लेलिस्ट बना के मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां से आप उसको फॉलो कर सकते हैं। और इस वीडियो का जो नोट है आपको हमारे वेबसाइट में फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने वेबसाइट का लिंक दे दिया है, वहां से आप उसको फॉलो कर सकते हैं। तो बहुत कुछ चीजें यहाँ पे सीखने को मिलेगा, तो इस वीडियो को एंड तक बिल्कुल देखते रहिएगा। और इससे पहले अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आने वाले ऐसे ही वीडियोस के नोटिफिकेशन इस तरह आपको मिलते रहे। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं Front. तो Front एक बहुत ही इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है, लेकिन इसके लिए आपको जो है पहले यहाँ पे एयर मास के बारे में जानना होगा। तो पार्ट सिक्स जो है इसमें हम लोगों ने एयर मास के बारे में डिटेल में डिस्कस किया था। अगर आप लोगों ने ये पुराने वीडियोस नहीं देखा है तो मेरी रिक्वेस्ट है कि प्लीज एक बार इस वीडियो को देख लीजिएगा, ताकि आपको यहाँ पे कॉन्सेप्चुअल क्लियरिटी हो जाएगी। तो एयर मास के बारे में ऑलरेडी हम लोगों ने डिस्कस किया, तो थोड़ा सा यहाँ पे फिर से एक रिवीजन के तौर पे मैं आ, बोल लेता हूं यहाँ पे कि एयर मास जो है एक लार्ज क्वांटिटी ऑफ जो एयर मॉलिक्यूल की एक शीट होती है जो कई हजारों माइल यहाँ पे लंबी और चौड़ी हो सकती है। अभी ये एयर मास जो है ये समंदर के ऊपर भी हो सकती है फॉर्म, और या फिर जो लैंड मास जो है, लैंड यानी कि जो मिट्टी है, जमीन है, जमीन के ऊपर भी फॉर्म हो सकती है। अगर ये जमीन के ऊपर किसी कॉन्टिनेंटल एरिया में फॉर्म हो गई, मान लीजिए कि ऑस्ट्रेलिया के पूरा लैंड मास के ऊपर फॉर्म हो गई, एशिया के लैंड मास के ऊपर फॉर्म हो गई, भले ही नीचे कोई रिवर हो उससे मतलब नहीं है, लेकिन मेजरली जो है लैंड मास के ऊपर अगर फॉर्म होती है तो उसको हम बोलते हैं कॉन्टिनेंटल एयर मास। अगर ये जो है समंदर के ऊपर फॉर्म हो गई, पैसिफिक के ऊपर फॉर्म हो गई, छोटे छोटे इसमें आइलैंड से मैटर नहीं करता क्योंकि ये जो है हजारों माइल लो ये बड़ी होती है, तो ये अगर पूरा जो है एक समंदर के ऊपर फॉर्म हो जाती है तो उसको हम बोलते हैं मैरीटाइम एयर मास। अभी जो है ये जो है एयर मास क्या होती है, अलग अलग जो रीजन होती है, जो लैटिट्यूड होती है, उसके प्रॉपर्टी यहाँ पे ले लेती है। अगर बात करेंगे यहाँ पे कॉन्टिनेंट में, कॉन्टिनेंट में क्या होती है कि ड्राई होगी, तो ऑब्वियसली यहाँ पे एयर मास में जितने भी एयर पार्टिकल्स होंगे यहाँ पे ये काफी ड्राई होगी। ट्रॉपिकल एरियाज में होगी, ट्रॉपिकल एरियाज में क्या होगी, यहाँ पे ये गर्म होगी एयर मास, एयर मॉलिक्यूल्स काफी गर्म होगी। और पोलर एरिया, पोलर एरिया में अगर ये फॉर्म होगी तो ये ठंडी होगी। आर्कटिक एरिया में फॉर्म होगी तो और ठंडी होगी यहाँ पे। तो इसी तरीके से जो है इसके अलग-अलग जो है क्लासिफिकेशंस किए गए थे। कॉन्टिनेंटल एयर मास को जो है हम स्मॉल लेटर सी, और जो अगर ये सपोज मान लीजिए कि कॉन्टिनेंटल ट्रॉपिकल, तो ट्रॉपिकल को हम लोग टी बोलेंगे, तो कॉन्टिनेंटल ट्रॉपिकल यानी कि जो ट्रॉपिकल एरियाज के लैंड मास में ये फॉर्म हुई है। और अगर बोलेंगे यहाँ पे जो है मैरीटाइम, मान लीजिए कि पोलर, मैरीटाइम पोलर मतलब यहाँ पे समंदर के ऊपर जो पोलर रीजन्स में ये फॉर्म हुई है उसके ऊपर होगी, तो यहाँ पे क्या होगी मैरीटाइम यानी कि समंदर के ऊपर फॉर्म हुई है एयर मास, तो इसमें क्या होगी ये काफी मॉइस्ट होगी यहाँ पे, और पोलर रीजन्स पे होगी तो ये काफी ठंड होगी। तो अलग-अलग यहाँ पे जो है जिस एरिया में, जिस सोर्स रीजन में इसकी जो है शुरुआत हुई है इसकी प्रॉपर्टी ये ले लेती है। तो ये हो गई Front का जो सॉरी एयर मास का कंप्लीट जो कॉन्सेप्ट। तो आपको अगर Front समझना है तो पहले एयर मास समझना होगा कि एयर मास क्या है। एयर मास के बारे में मैंने डिस्कस कर लिया। अभी क्या होता है यहाँ पे दो एयर मास, दो एयर मास अगर यहाँ पे कोइंसाइड करते हैं उसकी जो ट्रांजिशन जोन होती है, मान लीजिए कि ये जो है कोल्ड एयर मास है और यहाँ पे ये जो है वार्म एयर मास है, ये जो है कोइंसाइड कर रही है, तो इसके बीच में ये जो ट्रांजिशन जोन है इसको हम बोलते हैं Front, यानी कि इसका जो बाउंड्री है इसको हम बोलते हैं Front, और इसकी जो फॉर्मेशन को जो हम बोलते हैं फ्रंटोजेनेसिस। तो इसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे ये Fronts जो है जनरली मिड लैटिट्यूड्स में फॉर्म होती है, यानी कि जो हम लोग अगर दुनिया में यहाँ पे देखेंगे ये हो गई इक्वेटोरियल, तो यहाँ पे जो है 30 डिग्री से लेके 60 डिग्री तक यहाँ पे फॉर्म होगी नॉर्दर्न हेमिस्फीयर, और सेम साउदर्न हेमिस्फीयर 30 डिग्री से लेके 60 डिग्री तक। इक्वेटोरियल एरियाज पे या फिर पोलर एरियाज पे जो है Front जो है ये फॉर्मेशन नहीं होती है। तो यहाँ पे Front जो है एक थ्री डायमेंशनल बाउंड्री होती है जहां पे दो जो एयर मास है इसको यहाँ पे ये डिस्टिंग्विश करती है। अभी यहाँ पे Front के फॉर्मेशन के बारे में समझेंगे यहाँ पे। तो Fronts की जो फॉर्मेशन होती है, यानी कि दो जो Front यहाँ पे फॉर्म होती है, तो इसको हम बोल सकते हैं कि वार बिटवीन द फॉर्म, यानी कि जो दो लैंड एयर मास है, चाहे वो हॉट हो गई या फिर कोल्ड हो गई, उसके बीच का जो फॉर्मेशन होती है Front को, इसको हम फ्रंटोजेनेसिस बोलते हैं। और कभी-कभी क्या होता है कि किसी सिचुएशन में एक एयर मास जो है पर्टिकुलर कैरेक्टरिस्टिक्स वाला, ये क्या हो जाती है, एक दूसरे एयर मास को कंप्लीटली यहाँ पे जो है डिफीट कर देती है, यानी कि ओवरशेडो करती है। तो ऐसे सिचुएशन में इसको बोला जाता है फ्रंटोलाइसिस, यानी कि डिसिपेशन ऑफ Front, फ्रंटोलाइसिस। तो ऐसे कॉन्सेप्चुअल क्लियरिटी भी आपकी होनी चाहिए यहाँ पे। एग्जाम्स में अगर आपको क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो सीधे सीधे नहीं, कॉन्सेप्चुअल क्लियरिटी पूछे जाएंगे। तो यहाँ पे ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कुछ भी पूछा जा सकता है। तो यहाँ पे जितना हो सके मैं कॉन्सेप्चुअल क्लियरिटी पे बहुत ज्यादा ध्यान देता हूं। तो देखिए यहाँ पे फ्रंटोजेनेसिस में दो जो डिस्टिंक्ट एयर मास है उसकी कन्वर्जेंस होती है, और यहाँ पे फ्रंटोलाइसिस में क्या होती है कि एक एयर मास जो है दूसरे को ओवरराइड कर देती है, यानी कि एक जो यहाँ पे विनर रहता है। कैसे ये विनर रहता है इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे अगर बात करें कि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में फ्रंटोजेनेसिस जो होती है यहाँ पे ये एंटी क्लॉकवाइज होती है, यानी कि घड़ी की जो कांटा होता है उसकी उल्टी डायरेक्शन में घूमती है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, और साउदर्न हेमिस्फीयर में जो है ये क्लॉकवाइज होती है, यानी कि घड़ी के डायरेक्शन के हिसाब से। और यहाँ पे अगर बात करें कि मिड लैटिट्यूड साइक्लोन्स जो हो गई, टेम्परेट साइक्लोन्स हो गई, एक्स्ट्रा ट्रॉपिकल साइक्लोन्स जो होगी, ये फ्रंटोजेनेसिस के वजह से ही होते हैं। नेक्स्ट पार्ट में हम जो साइक्लोन्स के बारे में डिस्कस करेंगे तो बहुत कुछ क्लियरिटी आपको यहाँ पे हो जाएगी। तो नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करेंगे Type of Fronts. अलग अलग Type of Front होते हैं। तो यहाँ पे देखिए वार्म Fronts क्या होती है। तो मान लीजिए कि एक जगह पे, इसको एक इमेज के जरिए मैं आपको डिस्कस करता हूं। मान लीजिए कि एक जगह पे ठंडा जो है यहाँ पे एयर मास हुआ पहले से थी, तो ठंडा एयर मास, एक चीज ऑलरेडी मैंने डिस्कस किया था कि ठंडा एयर मास जो होती है यहाँ पे एयर मॉलिक्यूल जो होता है काफी डेंस होती है, तो ये एयर मास डेफिनेटली जो है जमीन के यहाँ पे काफी पास होगी, जमीन के काफी पास होगी। अभी क्या कर रही है यहाँ पे, अगर वार्म एयर मास यहाँ पे अगर कोइंसाइड कर रही है तो वार्म एयर मास अगर यहाँ पे जो है ज्यादा इसको ओवर शेडो कर रही है तो क्या होगा, वार्म एयर मास जो है ये लाइटर होती है, लाइटर एयर मास होती है, तो ये जो है कोल्ड एयर मास के ऊपर चली जाएगी। ऊपर जब चली जाएगी यहाँ पे क्या होगा कि उस साइड में यहाँ पे ये गर्म हवा जो है इस, ये जो है ऑलरेडी अपने साथ यहाँ पे मॉइस्चर लेके आती है, तो ये मॉइस्चर जब ऊपर जाएगी और ठंडी होगी, तो ऑलरेडी हम लोग जानते हैं कि ये जो है वेपर जब ठंडा होता है तो पानी बनता है, तो यहाँ पे कंडेंसेशन होती है यहाँ पे फिर क्लाउड्स जो है फॉर्मेशन होती है, फिर वहाँ पे क्या होगा कि प्रेसिपिटेशन होगा। तो ये प्रेसिपिटेशन जो होगा कई घंटों तक होती है, यहाँ पे स्लोली होता है और ग्रेजुअली यहाँ पे क्या होगा, उस एरिया में जो है टेम्परेचर जो है यहाँ पे बढ़ जाएगी, ग्रेजुअली ग्रेजुअली टेम्परेचर जो है बढ़ जाएगी। जो रेन होगी यहाँ पे कई घंटों तक हो सकती है। ये कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स है जब वार्म Front क्रिएट होती है। तो वार्म Front को जो है यहाँ पे ऐसे देखा जा सकता है, जो रेड लाइन है इसमें ये जो है Front और इसका जो आप सेमी सर्कल देख रहे हैं यहाँ पे, ये जो है वार्म Front का जो है सिंबल है यहाँ पे। तो यही चीज जो मैंने कहानी सुनाई वही चीज मैंने यहाँ पे लिखा गया है, यानी कि जेंटल प्रेसिपिटेशन यहाँ पे होती है लार्ज एरिया में ओवर सेवरल आवर्स। तो वार्म Front जो है यहाँ पे जब क्रिएट होती है ग्रेजुअली होती है, काफी स्लोली होती है। Rise in temperature, temperature rise होती है because ये कोल्ड जो है एयर मास को पुश करती है यहाँ पे नीचे और खुद ऊपर चली जाती है, तो यहाँ पे डेफिनेटली प्रेशर बढ़ेगी और वेदर में ही भी यहाँ पे चेंजेस आएंगी। तो अभी आप लोग इसको थोड़ा सा अगर समझ गए होंगे तो ऐसा अभी कभी लगता होगा कि बारिश हो रही है यहाँ पे, लेकिन फिर भी जो है टेम्परेचर बढ़ गई, उसके बाद प्रेशर बढ़ गई, तो ऐसे सिचुएशन में वार्म Fronts का ही इफेक्ट देखने को मिलता है। नेक्स्ट बात करेंगे हम कोल्ड Fronts. तो कोल्ड Front जो है उसका उल्टा है। कोल्ड Front में हम लोग उसको जो इमेज के साथ डिस्कस करेंगे। तो देखिए यहाँ पे मान लीजिए कि एक एरिया है वार्म जो है एयरमास वहां पे थी, तो डेफिनेटली यहाँ पे गर्म पहले से हुआ हुआ थी क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी वार्म है। तो ये जो है जब cold air mass warm air mass के साथ यहाँ पे कोइंसाइड करेगी तो क्या होगी, यहाँ पे कोल्ड एयर मास because यहाँ पे डेंस होती है, हैवी होती है, ये जमीन के नीचे रह जाएगी और ये वार्म एयर मास जो है ऊपर चली जाएगी। लेकिन ये प्रोसेस जो है काफी फास्टर तरीके से होती है। तो इसका जो ट्रांजिशन जोन है, इसका ट्रांजिशन जोन है, इसको हम बोलते हैं कोल्ड Front. तो कोल्ड Front को इसको जो है ब्लू कलर से दिखाया जाता है और ट्रायंगुलर शेप में इसको दिखाया जाता है। तो क्या होगा ऐसे सिचुएशन में, यहाँ पे भी बारिश होगी, फिर से बारिश जब होगी यहाँ पे ये, लेकिन बारिश बहुत ही कम टाइम में होगा, यहाँ पे साइक्लोनिक स्टॉर्म भी हो सकते हैं यहाँ पे, और उसके बाद जो है आसमान क्लियर हो जाता है। तो यहाँ पे भी वही मैंने बात लिखा है कि जो ट्रांजिशन जोन है यहाँ पे दोनों ही एयर मास का, जब यहाँ पे जो है कोल्ड एयर मास यहाँ पे विनर है, तो ऐसे सिचुएशन में इसको बोला जाता है कोल्ड Front. तो कोल्ड Front जो है ये बहुत ही क्विकली जो है ये नीचे आती है, वार्म मास को ऊपर धकेल देती है। तो ऐसे सिचुएशन में यहाँ पे स्टॉर्म्स फॉर्मेशन होती है। समर में जो है काफी जगहों पे थंडर स्टॉर्म्स जो देखने को मिलते हैं because of जो है यहाँ पे आ, वो जो यहाँ पे कोल्ड Front यहाँ पे क्रिएट होती है। तो ऐसे सिचुएशन में जो है क्या होती है कि टेम्परेचर यहाँ पे काफी कम हो जाती है, प्रेशर भले ही ज्यादा हो लेकिन टेम्परेचर काफी कम हो जाती है। बहुत जगहों में तो जो है अगर बात करेंगे नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, यहाँ पे यूरोप में, तो 15 डिग्री तक जो है टेम्परेचर कम हो सकती है। तो कभी-कभी बारिश के बाद जब आपको ठंडा लगने लगा तो मान लीजिए कि यहाँ पे कोल्ड Front का सिचुएशन हो रही है यहाँ पे।
नेक्स्ट बात करेंगे हम स्टेशनरी Front. तो स्टेशनरी Front इसका मीनिंग ही यही है कि स्टेशनरी यानी कि ये मूव नहीं करती, यानी कि जो कोल्ड Front है और या फिर जो वार्म Front है, दोनों जो है आपस में एक दूसरे को पुश कर रहे हैं, इसमें कोई भी विनर नहीं है, कोई भी लूजर नहीं है यहाँ पे। तो इसका जो बाउंड्री है, इसको बाउंड्री को हम बोलते हैं स्टेशनरी Front. तो यहाँ पे भी जो क्या होगी, क्लाउड की फॉर्मेशन होगी, यहाँ पे क्लाउड की फॉर्मेशन। तो इसको क्लाउड को जनरली बोला जाता है कुमोलोनिम्बस क्लाउड इसको बोला जाता है। तो ये जो है क्लाउड फॉर्मेशन की वजह से यहाँ पे प्रेसिपिटेशन हो फिर से होगी। तो यहाँ पे ऐसे केसेस में जो है फ्रंटल प्रेसिपिटेशन इसको बोला जाता है। तो यहाँ से इसके बाद भी जो है जो साइक्लोनिक सिचुएशन अगर यहाँ पे फॉर्म होनी भी थी, लेकिन साइक्लोनिक सिचुएशन नहीं होती है, हैवी यहाँ पे रेनफॉल होती है, जिसके हिसाब से फ्लडिंग की सिचुएशन भी यहाँ पे फॉर्म हो सकती है। तो इमेज में आप देखेंगे तो इसको समझ में आएगा कि देख लीजिए ये कोल्ड एयर मास जो है ब्लू कलर में, वार्म एयर मास जो है रेड कलर में एक दूसरे को धकेल रही है, लेकिन कोई भी यहाँ पे ऊपर नहीं जा रही है, यानी कि वार्म एयर मास ऊपर नहीं जा रही है और कोल्ड एयर मास नीचे नहीं जा रही है, एक स्टेशनरी पॉइंट पे है। तो ये स्टेशनरी पॉइंट में जो है इसको स्टेशनरी Front बोला जाता है। बहुत ज्यादा यहाँ पे प्रेसिपिटेशन होती है यहाँ पे इस एरियाज में, इसी एरियाज में होगा जो कन्वर्जेंस जोन है इसका, तो इसको जो है हम स्टेशनरी Front बोलेंगे। नेक्स्ट बात करेंगे यहाँ पे OccludedFront. तो OccludedFront क्या होती है, आप मान सकते हैं इसको एडवांस फॉर्म ऑफ जो कोल्ड Front. तो क्या होता है यहाँ पे, जो कोल्ड एयर मास और वार्म एयर मास यहाँ पे आपस में टकराती है। ऑब्वियसली क्या होगा कि वार्म एयर मास जो है नीचे चली जाएगी और जो है सॉरी कोल्ड एयर मास नीचे चली जाएगी, वार्म एयर मास जो है ऊपर आ जाएगी। तो यहाँ पे क्या होती है, इसके बाद क्या होती है यहाँ पे जो क्लाउड फॉर्मेशन होगी, कंडेंसेशन होगी यहाँ पे, उसके बाद प्रेसिपिटेशन होगी, तो बहुत ही ज्यादा बारिश होगी। तो ऐसे सिचुएशन में क्या होती है, टेम्परेचर जो है यहाँ पे जो है काफी कम हो जाती है। तो ये तो ऑलरेडी हम लोगों ने कोल्ड एयर मास जो है कोल्ड Front जब है डिस्कस किया था तब हम लोगों ने डिस्कस कर लिया था। लेकिन OccludedFront में क्या होती है कि ये जो है वार्म एयर मास को कंप्लीटली डिस्ट्रॉय कर देता है, यानी कि यहाँ पे जो है जब बारिश खत्म हो गई उसके बाद इस एयर मास की कुछ एग्जिस्टेंस ही नहीं रहती है। तो ऐसे सिचुएशन में क्या होती है कि आसमान यहाँ पे कंप्लीटली क्लीन होगी, लेकिन जो यहाँ पे टेम्परेचर जो है काफी कम हो जाती है यहाँ पे, और यहाँ पे जो है बारिश के बाद काफी टेम्परेचर कम हो जाती है, प्रेशर थोड़ी सी बढ़ जाती है यहाँ पे। तो ऐसे सिचुएशन जो है वेस्टर्न यूरोप में ज्यादातर देखने को मिलता है। तो यहाँ पे जो है मिड लैटिट्यूड एरियाज में साइक्लोन की भी फॉर्मेशन होती है। तो इसको अगर इमेज में देखेंगे आप लोग को समझ में आएगा यहाँ पे। तो ये देखिए जो कोल्ड एयर है यहाँ पे ऑलरेडी जो है यहाँ नीचे जो है जो कोल्ड Front था यहाँ पे इसको जो है डाइसेक्ट करके वार्म एयर को जो है मॉइस्ट एयर को ऊपर ढकेल दिया। जब यहाँ पे क्लाउड की जो कंडेंसेशन के बाद ये जो क्लाउड बारिश की वजह से जब हट जाएगी, वार्म एयर मास को जो है कंप्लीटली ये डिस्ट्रॉय कर देता है। और इसके बाद जो है यहाँ पे जिस एरिया में यहाँ पे जो है ऑक्लूडेड एयर Front होती है, ऑक्लूजन होती है यहाँ पे, तो इस जगह में जो है यहाँ पे बहुत ही तेज बारिश होती है, यहाँ पे साइक्लोनिक स्टॉर्म भी होती है और उसके बाद जो है टेम्परेचर जो है यहाँ पे काफी नीचे चली जाती है, प्रेशर जो है यहाँ पे ऐसे सिचुएशन में ऊपर आ जाती है, थोड़ी सी प्रेशर बढ़ जाती है, तो ऐसे सिचुएशन में OccludedFront यहाँ पे होती है। तो आज इस चैप्टर में हम लोग Front के बारे में ही डिस्कस करेंगे। तो Front देखिए, इस ये थोड़ी सी कॉन्सेप्चुअल पार्ट है, कॉन्सेप्चुअल टॉपिक है, इसमें जो है छोटे छोटे बहुत सारे क्वेश्चन बन सकते हैं। आप जितना कोशिश किया मैंने यहाँ पे डिस्कस करने के लिए, ध्यान से इसको देखेगा, बहुत ही छोटे छोटे क्वेश्चंस बन सकते हैं। तो इस पार्ट में आज इतना ही। जो भी बुक्स यहाँ पे मैंने रेफर किया है, स्टार्टिंग फ्रॉम NCERT की जो Physical Geography का बुक है, डेफिनेटली ये आपकी बेसिक जो है क्लियर कर देगी। यहाँ पे ह्यूमन ज्योग्राफी जब पढ़ेंगे हम NCERT की बुक से ही जो है स्टार्ट करेंगे। GC Leong की बुक जो है यहाँ पे बहुत ही अच्छी तरीके से जो है ये आप पढ़ सकते हैं यहाँ पे। और अगर मेंस के लिए अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो और Physical Geography को डिटेल में अगर जानना चाहते हैं तो सविंद्र सिंह की बुक जो है बहुत ही बेहतरीन बुक है यहाँ पे, इसको पढ़ेंगे तो बहुत ही डिटेल में यहाँ पे लिखा हुआ है, सब कुछ चीजें जो है बहुत ही आसानी से आपको समझ में आएगा। और जनरल स्टडीज का ये जो बुक है जीएस जो Manohar Pandey जी का, ये एक बाइबल बोल सकते हैं आप पेपर वन के लिए। Indian economy, geography, polity, history, environmental science, सब कुछ यहाँ पे आपको मिल जाएगा। प्रीलिम्स के लिए या फिर मेंस के लिए भी बहुत ज्यादा आपको हेल्प करेगी, बहुत ही बड़ी बुक है, तो ये बुक्स जो है आप खरीद सकते हैं। तो एक चीज मैं बार बार बोलता हूं, जितना मर्जी आप लोग क्यों अच्छे से अच्छा नोट्स मिल जाए, कोचिंग इंस्टीट्यूट्स आपने ज्वाइन कर लिया, लेकिन बुक्स का कुछ भी रिप्लेसमेंट नहीं होता। तो स्टैंडर्ड स्टैंडर्ड बुक जो होती है ऑलवेज उसको प्रेफर कीजिएगा, यहाँ पे उसका कुछ भी रिप्लेसमेंट आपको नहीं मिलेगा। यहाँ पे हम जो डिस्कस करें आपकी कॉन्सेप्चुअल क्लियरिटी के, लेकिन बुक्स जो है आपको यहाँ पे एक डायरेक्शन देगी। ये सभी बुक्स के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, वहां से आप उसको फॉलो कर सकते हैं और सॉरी परचेस कर सकते हैं। और अगर आपने ऑनलाइन परचेस किया तो आपको यहाँ पे डिस्काउंट मिलेगी, आपकी टाइम की भी बचत होगी। तो नेक्स्ट हम लोग पार्ट में डिस्कस करेंगे साइक्लोन, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है वेदर सिचुएशन के हिसाब से, जो प्रेशर बेल्ट के हिसाब से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। साइक्लोन सिचुएशन अलग अलग जगह पे हम लोग को सुनने को मिलता है, साइक्लोन होती है। इंडिया में भी साइक्लोन निसर्ग हो गई, साइक्लोन आम्फान होती है, अफ्रीका में होती है, यहाँ पे मदागास्कर में होती है, इंडोनेशिया में होती है। साइक्लोन क्यों होती है? ट्रॉपिकल एरियाज में ही क्यों साइक्लोन होती है, इक्वेटोरियल एरियाज में क्यों नहीं होती है? तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है साइक्लोन, इसके बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। मेन्स में हो या फिर प्रीलिम्स में हो, साइक्लोन से रिलेटेड बहुत क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो ये आपको बहुत जो है आपके डाउट्स क्लियर कर देगी। तो see you in the next video. और ये वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगा इसको प्लीज लाइक कीजिए, इसको सब्सक्राइब कीजिए, इसको शेयर कर दीजिए, क्योंकि ऐसे वीडियोस बनाने के लिए हम लोग को बहुत ज्यादा मेहनत और रिसर्च की जरूरत होती है और आप लोग का सपोर्ट हम लोग को बहुत ज्यादा इंस्पायर करता है और भी हार्डवर्क करने के लिए। तो आज के लिए बस इतना ही, देखते रहिए Study Rise, take care, thank you and जय हिंद।